असलावलेकुम एवर्ण वेलकुम बेक टू मैं चैनल आज मैं आप लोगों के साथ यह फ्लावर डिजाइन शेयर करने वाली हूँ लास वीडियो में मैं आप लोगों को यह लीफ्स बनाने बताए है तो अगर आप इस तरीके के लीफ्स बनाना सीखना चाहते है तो आपको अपने बिटन पर यह लिंक मिल जाएगी लास वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर किया है किस तरह के लीफ्स कैसे बनाते है और अब मैं आप लोगों को बताऊंगी यह फ्लावर बनाना बहुत ही ज़्यादा इसे बनाना बिगिनर्स भी इसे इसे बना लेंगे और इसका बैक साइड से हमने ग्रीन क्लर लिया है क्योंकि लीफ्स हमें इसके साइड में ग्रीन क्लर के लगाने है और यहां पर मैंने एक बीड लगाई है आप अपने हिसाब से कुछ भी लगा सकते हैं मोती लगाना शाते है जिस तरीके का लगाना शाते है जो क्लर में लगा इसे बनाने के लिए मैं दो ताइप के थ्रेट्स लूँगी यह है गुलेरा 3-ply softy cotton यान और पिंक वाला है गुलेरा चैनलेट 6-ply cotton यान तो इन दोनों के हेल्प से हम यह बना लेंगे फ्लावर लीफ के लिए और लीफ आप cotton थ्रेट्स से भी बना सकते हैं जो स्टार्ट हम पिंक क्लर से करेंगे और उपर पिंक क्लर का हम फ्लावर बनाएंगे और नीडर यहां पर मैंने ली है जीरो नंबर 1.75 mm की यह दो रो थ्रेट्स आपको प्रधान आम लोटी स्टोर्स पर मिल जाएंगे इनकी पर्चेस लिंक में आपको दिस्केप्शन बॉक्स में दे सबसे पहले हम फिंगर पर धागा फोल्ड करके स्लिपनट ले लेंगे स्लिपनट लेनी के बाद हमें चैन लेनी है टोटल हम यहां पर तीस चैन लेंगे 30 चैन हमें ले लेनी है यहां पर हमने 30 चैन लेनी है 30 चैन लेनी के बाद आपको यहां पर स्टार्ट में 1, 2 & 3 चैन का गैप छोड़ देना है और 4 चैन के गैप से हर एक गैप में आपको लेना है वन टाइम डबल क्रोचिट हर एक गैप में आप वन टाइम डबल क्रोचिट लेते चाहोगे Simply 1-1 double crochet लेते हुए, यह पूरी लाइन आप बना लो. इस तरीके से, इस तरीके से आपको हर एक gap में 1-1 time double crochet ले लेना है. अब हम 3 chain लेकर turn ले लेंगे, next line start करेंगे. थ्री chain ले ली हमने, turn ले लेंगे, पहले तो same gap में हम double crochet ले लेंगे. यह दो बार double crochet count हो गया, अब next gap में भी हम दो बार double crochet ले लेंगे. 1, 2, फिर next gap में हम 2 times double crochet लेंगे. हर एक gap में हमें 2 times यहाँ पर double crochet लेते जाना है. इस तरीके से हम यह पूरी line complete करेंगे. हर एक gap में आपको 2 बार double crochet लेते वे, यह line complete करनी है. यह देखिए guys, यहाँ पर मैंने यह हर एक gap में 2 times double crochet लेते वे, यह line complete की है पूरी. जब आप इसे complete करोगे तो यह कुछ इस तरीके से round बन जाएगी, इसे सीधा करोगे तो ऐसे frill आ जाएगी उपर. तो यह ऐसे ही आएगी, अब आपको धागा cut कर लेना है, और धागा हम change करने वाले हैं. Simply आपको 2 chain extra लेनी है, और धागा cut करके back side में joint कर लेना है. धागा cut करके back side में हम joint कर लेंगे, उसके बाद में हमें धागा change करना है, तो next color मैंने यहाँ पर ले लिया है, pink color का, और यहाँ पर हम simply slip knot पहले ले लेंगे. Slip knot लेने के बाद, जो यहाँ पर first cap हमें मिलेगा, वो है 3 chain का, इसमें हमें attach कर लेना है. इस तरीके से, attach करने के बाद हम लेंगे 8 chain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 chain लेने के बाद, next chain के gap में, next जो gap है, इसमें हम attach कर लेंगे. इस तरीके से. यह round बन गया, फिल लेंगे हम 8 chain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 chain लेकर, next gap में हम slip stitch ले लेंगे. इस तरीके से. फिल लेंगे हम 8 chain. 4, 5, 6, 7, 8. फिल नेक्स्ट गैप में, धागा लेकर बाहर आएंगे. और यह जो नीडल में धागा है, इसमें से भी बाहर आजाएंगे. और इसी तरीके से, हर एक gap में आपको ऐसे ही बनाते जाना है. पहले 8 chain लेनी है. 8 chain लेकर नेक्स्ट गैप में slip stitch ले लेना है. इस तरीके से. अब हम ऐसे ही अप पूरी line complete करके आपको बता दे. यह दिखिए, यहाँ पर मैंने हर एक gap में 8 chain attach लेते वे, यह line पूरी complete कर ली है. तो यह कुछ इस तरीके से round हो जाएगा. अब हमें क्या करना है? सेम ऐसे ही जब last attach आपका हो जाएगा, तो टू चैन आपको ले लेनी है extra और धागा कट कर लेना है. अब इससे आप back side में अंदर की तरफ attach कर लो. और फिर जो extra धागा है उसे आप कट कर सकते हैं. अब हमें क्या करना है? यह इसका front side है. यहां से हमें इस तरीके से fold करना है. इस तरीके से आपको fold कर लेना है. और fold करने के बाद इसका look कुछ इस तरीके से लगेगा. अब आपको इस तरीके के एक needle लेनी है. उसमें double धागा दाल कर nut दाल देना है. और यहां पर आपको अच्छे से lock कर लेना है. अगर आपको यह flower design अच्छी लगी हो यह आप लोगों के लिए helpful हो तो आप लोगों को इस वीडियो को लाइक करना है. अपने friends and family के साथ आप share कर सकते हैं जो बिल्कुल free है. फर्स टाइम देख रहे हैं तो चैनल को subscribe करें. रड बटन है उसे click कर दें. और all पर click करके bell notification on करें. तो मैं जब new video दालू तो आप लोगों को उसकी notification मिलती रहें. और इस तरीके से आपको अच्छे से flower को lock कर लेना है. इस तरीके से. और यह हमारा flower बिल्कुल ready हो गया है. अब मैं इस तरीके की मोती मेरे पास है तो मैं यह लगा रही हूँ. आप अपने हिसाब से कुछ भी लगा सकते हैं. अगर नहीं लगाना चाहते हैं तो ना लगाए. और यहां पर मैंने मोती रखकर नीचे से नीडल को बाहर निकालना है. और यहां पर इस तरीके से इसे lock कर लेना है. एक दो बार बताती हूँ. आप इसे अपने ड्रेस पर लगा सकते हैं. बच्यों के फ्रॉग पर लगा सकते हैं. इसके बहुत सारे यूज़े से अगर आपके लिए वीडियो हेलफुल है तो मेक शूर आप इस वीडियो को लाइक करें. अपने फ्रेंड सेंड फैमिली के साथ आप शेर कर सकते हैं. मिलते हैं नेक्स वीडियो में इशाला अपनी दुआओं में याद दखेगा. अलाहाफिस. बाइ गाइस.